हेलो फ्रेंड्स, मैं मनोज कुमार स्वागत करता हूं दोस्तों आपका अपने चैनल पर। दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए पीछे की वीडियो का सब सीक्वेंशियल सेकंड पार्ट हम स्टार्ट करते हैं। क्या करने वाले हैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं, जो मेरे भाई लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनको थोड़ा सा बैकग्राउंड मिल जाएगा। लास्ट की वीडियो में हमने कई सारी चीज़ें लर्न करी हैं, कितने तरीके से जो इनबाउंड Interface लिखे जा सकते हैं वो देखा है, साथ में हमने उनके जितने भी अप्रोचेज हो सकती हैं डिफरेंट डिफरेंट अप्रोचेज उनको डिस्कस किए हैं। लास्ट वीडियो में हमने FBDI को किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं और कैसे उसके लिए करेक्ट डेटा कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं फ्रंट के fusion के एप्लीकेशन को देख करके, क्योंकि कई बार FBDI में मेरा स्टार्ड कॉलम नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि मेरी एक FBDI मल्टीपल पर्पस के लिए यूज में आती है, लाइक अपडेट के लिए, लाइक क्रिएट के लिए, तो किसी वाले नोड पे अलग तरीके के डेटा और मैंडेटरी फील्ड्स हो सकते हैं और किसी पर कुछ अलग। तो बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए डेटा फ्रंट एंड एप्लीकेशन में जितने भी फील्ड्स मेरे मैंडेटरी होते हैं उनको अंडरस्टैंड करके अगर आप बनाएंगे तो आपका डेटा एकदम करेक्ट बनेगा। तो आज की वीडियो में हम ये देखने वाले हैं क्या डाउनलोड हम करना सीख चुके, डेटा प्रिपेयर करना हम सीख चुके। आज हम उस डेटा को, प्रिपेयर डेटा को पहले जाएंगे गलत तरीके से। दोस्तों ध्यान से समझना है, पहले जाएंगे गलत तरीके से सो दैट एरर हैंडलिंग भी हमको पता लग सके कि किस तरीके से डेटा को एरर का हैंडल करना है। गलत तरीके से जाएंगे, यूसीएम सर्वर पर डेटा को डालेंगे, अपलोड करेंगे, यूसीएम सर्वर पर जाकर के अपने फाइल के डेटा को चेक करेंगे, उसके बाद यहां से लेकर यहां तक का पूरा प्रोसेस हम आपकी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है। बिना टाइम वेस्ट किए अपने FBDI के ऊपर लेकर चलता हूं, जहां पर एक लॉजिकल डेटा मैंने आपके लिए बनाया हुआ है। यहां पर मैंने बिल्कुल करेक्ट तरीके से आपको ऐड, लेकिन यहां पर आप देखेंगे तो मेरे को स्टार्ड, ये देखिए सप्लायर नेम पर स्टार लगा हुआ है, ठीक है, टैक्स ऑर्गेनाइजेशन टाइप पर मुझे स्टार नहीं लगा हुआ है, ठीक है दोस्तों, कहां पे लगा हुआ है, जबकि ये मेरा मैंडेटरी कॉलम है। और बिजनेस रिलेशनशिप पर भी स्टार लगा हुआ है, कहां स्टार लगा हुआ है, अगर आप इस पर अपना कर्सर लेके जाएंगे तो बकेट के अंदर ऑर्गेनाइजेशन टाइप लुकअप कोड यहां पर स्टार उसने बताया हुआ है, जबकि बाहर हेडिंग पर नहीं बताया। तो कई बार मेरे यूजर्स को, मेरे डेवलपर भाइयों को तो ये एक कंफ्यूजन हो जाता है, तो हम कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। मैंने दोस्तों यहां से इसको अभी के लिए हटा दिया, इसकी वैल्यू को भी मैं यहां पर सेव कर लेता हूं कहीं पर।
अभी के लिए ये वैल्यू मैंने हटा दी, सिंपली सेव की। सेव करने के बाद क्या करना है सिस्टम ने, और लास्ट वीडियो में यही पूछा था कि लोड कैसे करना है डेटा, लोड कैसे करना है। तो लोड करने के लिए सबसे पहले जनरेट करनी है सीएसवी। मैंने सिंपली क्लिक किया, जैसे ही उस पर क्लिक करता हूं इसने बताया कि इस नाम से ये एक जिप बनाने वाला है। ठीक है दोस्तों, कहाँ पे बनाने वाला है उसको हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं। लाइक यहाँ पर जाता हूँ, यहाँ पर जाने के बाद अपने कॉलम में जाता हूँ, यहाँ पर एक कॉलम बना लेते हैं अभी के लिए, supplier FBDI. इसके अंदर चले आते हैं और जिस भी नाम से आपको देना है, हमेशा बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए एक सीक्वेंशियल नंबर जरूर दीजिए सो that आप इजीली आइडेंटिफाई करो। लाइट से मैं यहाँ पर दे रहा हूँ 99, क्योंकि सप्लायर का नाम भी 99 है, आपको समझाने भर के लिए मैंने इसको नाम दे दिया 99, जिससे मैं इजीली इसको आइडेंटिफाई कर सकूं। साथ में कॉपी भी कर लिया है, सेव कर सकूं, साथ में कॉपी भी कर लिया है, सेव कर दिया है। एक और फाइल आती है सेम इसी तरीके से, उसको भी सेव कर दो। क्या कहती है, सीएसवी भी क्रिएट हो गया, जिप भी क्रिएट हो गया। एक बार देख भी लेते हैं। ये देखिए यहां पर मेरा सीएसवी भी क्रिएट हो गया है, जिप भी क्रिएट हो गया है। आसानी से समझते हैं सीएसवी के अंदर क्या है, सीएसवी के अंदर वही डेटा है जो मेरा अपलोड होने वाला है by using control file. Control file क्या बोलती है वो भी समझ लेते हैं, मैं वो भी दिखाता हूं आपको कंट्रोल फाइल क्या बोलती है। हमने डाउनलोड की थी पीछे वाले सेशन में। ये मेरी कंट्रोल फाइल है, क्या बोलती है, इंसर्ट करेगी। सबसे पहले तो अपेंड करेगी। अपेंड मतलब होता है कि पहले का डेटा वहीं रहेगा, जितना नया डेटा इंसर्ट कर रहा हूं वो भी इंसर्ट होगा। POZ supplier INT, ये मेरी interface की टेबल है। इस टेबल में इंसर्ट करेगा और इन्हीं टेबल्स को जो सीक्वेंस में कॉलम है उन्हीं टेबल के उन्हीं सीक्वेंस में ये यूज करता जाएगा। ठीक है, और ये पूरी की पूरी कंट्रोल फाइल लिखी हुई है किसके बेसिस पे, इस वाली फाइल के जितने भी ये कॉलम्स हैं जो यहाँ दिख रहे हैं, इन सारे कॉलम के बेसिस पे ये कंट्रोल फाइल यहाँ पर लिखी हुई है। So friends, by using this control file मेरा सिस्टम मेरी इस जिप फाइल को, जिसके अंदर मेरी सीएसवी भी है, जिसके अंदर मेरा सब कुछ फाइल है, उसको अपलोड करेगा कहां पर, यूसीएम सर्वर पे। कैसे करेगा, फ्रंट एंड एप्लीकेशन पर लेकर चलता हूं दोस्तों आपको। एप्लीकेशन पर होम पर एक मतलब यूजर से क्लिक कर लिया, देन होम पर जाते हैं। होम पर सिंपली जाने के बाद टूल्स में जाना है। कहाँ जाना है, टूल्स में जाना है, शेड्यूल प्रोसेस पर जाना है। शेड्यूल प्रोसेस पर गए, यहाँ पर मेरी ईएसएस जॉब्स होती है। शेड्यूल प्रोसेस के अंदर मुझे कौन सा वाला प्रोग्राम चूज करना है, load interface file for import program को चूज करते हैं, सिंपली ओके करते हैं।
ओके करने के बाद ये पूछता है मेरे से कि किस चीज़ के लिए आप अपना डेटा अपलोड कर रहे हो, इंपोर्ट प्रोसेस कौन सा है। तो इंपोर्ट प्रोसेस मुझे यहाँ पे सर्च करना होता है। सिंपली क्लिक किया मैंने एलओवी पर, सर्च पर क्लिक किया, क्या लिखा, इंपोर्ट सप्लायर्स के नाम से सर्च करते हैं। सिंपली यहाँ पर आ गया, ओके किया। ओके करने के बाद आपको अपनी डेटा फाइल, जो जिप फाइल आपने क्रिएट की है, वो फाइल यहाँ पर बतानी है। Upload new file, choose file, कहाँ पर है मेरी, डेस्कटॉप पे है, इसके अंदर है, इसके अंदर है, ये मेरी जिप फाइल। सिंपली ओके करना है। ओके करने के बाद सबमिट कर देना है। तो ये फाइल मेरी पिक हो गई। सिंपली सबमिट पर क्लिक कर दिया। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों मेरे को क्या है, एट नाइन फाइव एक मेरी रिक्वेस्ट आईडी सबमिट हो गई। जो पैरेलल तीन सब सीक्वेंशियल प्रोग्राम रिफ्रेश करता हूं, तीन सब सीक्वेंशियल प्रोग्राम फायर करेगा। कौन कौन से, लोड इंटरफेल फाइल इंपोर्ट एक, transfer file, load file to interface. क्या क्या किया इसने, सबसे पहले इसने डेटा को उठाया, किया फाइल को कहां पर, यूसीएम सर्वर पर। मेरा कौन सा, मेरे कौन सा वाला सर्वर है, upload file for universal content manager UCM server, इसको बोल रहा हूं दोस्तों। कैसा लुक एंड फील होता है, कैसा दिखता है, अपनी फाइल को अगर वहां देखना चाहते हैं तो कैसे देख सकते हैं वो भी दिखाता हूं। रिफ्रेश करता हूं, ये बोल रहा है सक्सीडेड। तीनों की तीनों वैल्यू जिसने सक्सीड बोल दिया। सक्सीड करने के बाद यूसीएम सर्वर का लिंक होता है मेरे पास, सिंपली यूसीएम सर्वर पे जाता हूँ। किस नाम से मेरी फाइल है, मेरी फाइल है इस नाम से। सर्च करते हैं एक बार यूसीएम सर्वर पर, टाइटल में डाला, सिंपली सर्च पर क्लिक किया, यहां पर मेरी जो फाइल अपलोड हुई है देखिए, डेट भी देखिए, और यहां पर ये फाइल उसने जिप करके मेरी अपलोड कर दी। This is my UCM server दोस्तों। यूनिवर्सल कंटेंट मैनेजमेंट मेरा इस तरीके का लुक एंड फील रखता है, इस तरीके का दिखता है। देखिए दोस्तों, इजीली आप देख सकते हो। तो ये अगर मुझे देखना है कि इसने क्या अपलोड किया तो सिंपली मैं इस पर क्लिक कर सकता हूँ, ये डाउनलोड कर देगा मेरे लिए। इसको अनजिप कर लेते हैं और अनजिप करके इसको एक बार देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीजें मेरी गई हैं सिस्टम के अंदर। इसको मैंने एक्सट्रैक्ट किया, ओके किया और मैं चला गया अपनी उसी लोकेशन डाउनलोड्स पर, और ये इसने ये वाला फाइल कौन सा, जो सीएसवी इसने इनिशियली क्रिएट किया था वो सीएसवी इसने अपलोड किया है। ठीक है, एक बार ये देख ले। अब देखते हैं क्या ये टेस्ट सप्लायर 99 का डेटा कहां तक पहुंच गया मेरा। ये डेटा दोस्तों मेरा पहुंच गया अभी यहां तक। ठीक है, इसका मतलब है यहां से लोड इंटरफेस फाइल भी इसने कर दिया है, मेरा डेटा यहां तक आ चुका है, इंटरफेस की टेबल में मेरा डेटा आ चुका है। चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए सिंपली मैं अपने कहां जाता हूं, मैं जाता हूं ब्राउज कैटलॉग की विंडो पर।
होम पर आया, टूल्स पे आया, इनिशियली थोड़ा जरूर आपको लगेगा, रिपोर्ट एंड एनालिटिक्स पर आया, यहाँ से ब्राउज कैटलॉग पर जाकर मैं सिंपली चेक करूँगा कि क्या सच में मेरा टेस्ट सप्लायर ऐप 99 अपलोड हुआ है कि नहीं। पहले से मैंने अपने, अ, supplier I N T, supplier I N T is where, supplier D M एक ये है and, uh, supplier address, supplier I N T this one, इसको एक बार ओके ओपन कर लेते हैं, एडिट मोड में ही खोल लेते हैं। चलिए, हमें डेटा से मतलब है, हमारा डेटा आया कि नहीं आया, हमें तो डेटा ही देखना है। तो यहाँ पर सिंपली कुछ नहीं है दोस्तों, मैंने क्या लिखा है वो आप एक बार देख लीजिए। सप्लायर कौन सी टेबल जिसमें उसने सिंपली, ओह ये साइट वाला है, सॉरी, कोई बात नहीं, इसी को हम चेंज कर लेते हैं दोस्तों, इसी को अपना सप्लायर आईएनटी कर लेते हैं, आईएनटी। कौन सी टेबल में हिट करने के लिए बोला था इसने? इसने बोला था पीओजेड सप्लायर्स आईएनटी, तो यही हमारी टेबल हो सप्लायर्स, ठीक है, ओके कर दिया। अब डेटा को देखते हैं, डेटा आया है कि नहीं आया, सिंपली डेटा देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसको गौर कीजिए, टेस्ट सप्लायर ऐप 99, बहुत छोटा दिख रहा होगा, फर्क नहीं पड़ता। अभी बस ये देखना है कि interface टेबल में डेटा आ गया है कि नहीं आ गया। बैच भी देखिए दोस्तों, बैच भी आपको दिख रहा है। इट मीन्स कहाँ तक हम आ चुके हैं, हम आ चुके हैं इस स्टेज तक। अब बारी आती है अपने डेटा को इंपोर्ट, कोई एरर नहीं है, देखिए कोई एरर नहीं है, तो सिंपली लोड वाला प्रोग्राम जो है, इंपोर्ट वाला प्रोग्राम जो है, कोई एरर नहीं है। मैं ये वाला प्रोग्राम, मैं ये वाला प्रोग्राम रन करने वाला हूँ, कौन सा, इंपोर्ट वाला। तो सिंपली इंपोर्ट के लिए कुछ नहीं करना है मुझे, अपने प्रोग्राम का नाम जो है वो इंपोर्ट सप्लायर ही है, मैंने कॉपी ले लिया। मैं जाता हूँ शेड्यूल प्रोसेसेस के ऊपर, यहां पर सेलेक्ट करता हूं अपना ये, टैब करता हूं, ओके करता हूं, सप्लायर के आगे इंपोर्ट ऑप्शन रखना है। सिंपली बैच, जो बैच आपने बनाया है वो बैच आप दे दीजिए एक बार। ये बैच मैं दे रहा हूं, ये बैच नेम दिया, सिंपली सबमिट किया, रिक्वेस्ट आईडी आएगा, क्या है, ईएसएस जॉब आईडी है 904, ओके कर देते हैं। अब यहीं से आपको पता लगेगा कि मेरा सप्लायर बना है कि नहीं बना। लॉजिकली सप्लायर नहीं बनना चाहिए बिकॉज हमने उसका टैक्स वाला जो एक कॉलम था वो नल कर दिया था। कौन सा, टैक्स ऑर्गेनाइजेशन टाइप, इसको सिंपली एरर देना चाहिए। तो रिफ्रेश करते हैं एक बार, रनिंग है, एरर आउट। एरर में क्या है, कुछ नहीं, वरीड नहीं होना, हमें बस ये देखना है कि एरर कैसे गया है। मोर में जाना है, मोर में आपको दो फाइलें दिखाई देंगी, पीडीएफ वाला डाउनलोड करना है। सिंपली बताएगा ये डाउनलोड हो गया, ओपन कर लेते हैं इसको। इसने बताया कि सप्लायर नॉट इंपोर्टेड, कितने, वन, एक सप्लायर इंपोर्ट नहीं हुआ, एक ही हमने डाला था। क्लिक करेंगे तो ये उस पर ले जाएगा, प्रॉपर एरर बताएगा क्या, कि आपने इस interface आईडी पर क्रिएट मेथड यूज किया था टेस्ट सप्लायर ऐप 99 के लिए, आपकी एक वैल्यू रिक्वायर्ड थी जो आपने नहीं दी। कौन से कॉलम में? ऑर्गेनाइजेशन टाइप लुकअप कोड। वापस आइए दोस्तों, यहां नहीं समझ में आ रहा है, इस पर कर्सर लेके जाइए और यहां पे नाम पढ़िए, राइट हैंड साइड में कॉलम का नाम क्या है, organisation type lookup code. It means easily अगर मैं ये वैल्यू यहां फिल कर देता हूं तो मेरा ये प्रोसेस सक्सेसफुली यहां पर चल जाएगा। तो एरर कैसे देखते हैं, कैसे समझते हैं, ये समझ में आ गया। अब की, अब की बिना टाइम वेस्ट किए सीधे फास्ट वे में दोस्तों मैं इस सप्लायर को बनाने वाला हूं। इसको मैंने बंद कर दिया, इसको भी बंद कर दिया। जब दोबारा सप्लायर बनाने वाला हूं, हम कहां पर आ गए दोस्तों, ये रन किया, एरर आया, ये एरर आया, तो मुझे क्या करना चाहिए, या तो ADFDI के थ्रू, स्प्रेडशीट के थ्रू interface के डेटा को करेक्ट करके फिर से ये प्रोग्राम चलाना चाहिए, या फिर इस वाले डेटा को पर्ज कर दें, डिलीट कर दें और सेपरेट एक नया डेटा बना लें। ठीक है, और चाहें तो थर्ड ऑप्शन भी है कि सिंपली आप ये एंट्री दोबारा से अपने interface में डाल दें, सो that नई एंट्री को वो नए बैच के साथ में पिक करा लूं। मैं आपको एक बार करके दिखाता हूं फास्ट वे में। बैच में सेम रख रहा हूं दोस्तों, और यहां पर उसकी वैल्यू जो थी वो वैल्यू मैं यहां पर दे देता हूं। क्या वैल्यू थी, यहां आते हैं कॉर्पोरेशन, ये वैल्यू थी, सेव किया। फास्ट वे में करूंगा दोस्तों, ध्यान से देखते रहना है। जिप फाइल जनरेट कर रहा हूं, 99 थी, इसको मैं 100 कर लेता हूं सो दैट मुझे इजीली अंडरस्टैंड हो। ये किया, ओके किया, ये किया, एक मेरी 100 नाम से फाइल बन गई है। कौन सा प्रोग्राम चलाना है आपकी, सिंपली चलाना है दोस्तों मुझे लोड वाला। कौन सा, लोड interface फाइल इंपोर्ट, ये चलाया, ओके किया। कौन सा प्रोसेस लेना है यहाँ पे, import supplier, which one, this one, import supplier का मुझे यहां पर ये मैंने दिया। इसको देने के बाद अपनी फाइल चूज करनी है। फाइल कौन सी थी, और देखिए इसने सर्च में नहीं लिया, कई बार वरीड नहीं होना है, सर्च में नहीं लेता है तो आपको अंदर डाल के यहाँ पे सर्च कर लेना है। ये दिखा देता है यहाँ पे, ओके किया। कौन से वाला डेटा फाइल है, डेटा फाइल मैं अपलोड कर देता हूँ दोबारा से, न्यू फाइल 100 वाली आपकी कौन सी है, 100 वाली, तो ये 100 वाली ओके कर दिया, सिंपली सबमिट कर दिया। क्या करेगा प्रोग्राम, फिर से सब सीक्वेंशियली तीन प्रोग्राम फायर करेगा। पहले से फाइल को लोड करेगा, दूसरे से ट्रांसफर करेगा, तीसरे से interface में डाल देगा कंट्रोल फाइल को यूज करके। रिफ्रेश करके देखते हैं क्या सच में ऐसा कर रहा है। यस, इसने देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, load interface file successful, refresh किया, ट्रांसफर फाइल सक्सेसफुल, चेक कर लेते हैं interface में डेटा आया कि नहीं। चेक करने के लिए सिंपली यहाँ पर बस व्यू करूंगा, एक और एंट्री आ जाएगी मेरी यहाँ पर व्यू। ये देखिए पहले मेरी interface आईडी दूसरी थी, अब की दूसरी हो गई है और अब की वैल्यूज मेरी ठीक आई होंगी। एक वैल्यू यहाँ पर मिसिंग थी, वो वैल्यू मैंने यहाँ पर डाल दी है, ठीक है। ये देखिए ये वैल्यू मैं डाल के आया हूँ आपकी। तो अब की मेरा सप्लायर, जब मैं लोड वाला प्रोग्राम चलाऊंगा, कौन सा है लोड वाला प्रोग्राम, सिंपली सबमिट पर गया, दूसरा प्रोग्राम लिया इंपोर्ट सप्लायर, ओके किया। बैच आईडी अपनी कॉपी कर लेते हैं क्योंकि इसी बैच आईडी के लिए मुझे चलाना है। ये बैच आईडी कॉपी किया, ये बैच आईडी डाला, सिंपली सबमिट किया और अब की मेरा सप्लायर मेरे को फ्रंट में भी दिखना चाहिए, पीओजेड सप्लायर्स वाली टेबल में भी दिखना चाहिए और यहाँ पर वो सक्सेस भी होना चाहिए मेरा। Import supplier wait, import supplier running, import supplier running, still running, succeeded. Succeeded में आप जाकर के फिर से सेम मेथड कर सकते हैं, यहीं से पता लग जाएगा। मोर पे जाना है, पीडीएफ को डाउनलोड करना है, पीडीएफ पर क्लिक करेंगे तो क्लियरली बता देगा कि one supplier successfully created, imported, imported supplier, supplier कितने इंपोर्ट हुए, वन हुए, कौन सा वाला हुआ, ये वाला हुआ, टोटल नंबर ऑफ काउंट क्या था, सप्लायर का नंबर क्या बना, वो इजीली दिखा दिया। दो तरीके हैं, सिंपली अपने सप्लायर के नाम को कॉपी करो, फाइंड करते हैं सप्लायर को, यहाँ पर मैनेज सप्लायर में चलते हैं और देखते हैं कि क्या मेरा सप्लायर यहाँ पे आ भी रहा है कि नहीं। सिंपली नाम डाला, सर्च किया, सर्च करने भर से सप्लायर जो मेरा क्रिएटेड था वो यहाँ पर दिख गया मुझे। देखिए यही सप्लायर बनाया था दोस्तों मैंने अभी, ये देखिए टेस्ट सप्लायर ऐप 99। साथ में इसको वहां पर भी देखते हैं दोस्तों अपने, कहां पर, ब्राउज कैटलॉग में जाकर, ब्राउज कैटलॉग में जाता हूँ, सप्लायर का जो डीएम है उसमें भी देखते हैं कि ये मुझे दिख रहा है कि नहीं। सप्लायर डीएम मेरा एडिट मोड में लिया इसको, सिंपली व्यू करता हूं, इसमें कुछ नहीं है दोस्तों, क्या लिखा है वो देख लेते हैं एक बार। पीओजेड सप्लायर्स वी वाला जो व्यू है वो मैंने सिंपली यहां लिया है, ओके करता हूं। डेटा पे डेटा देखने की कोशिश करते हैं, जो बना होगा यहां पर केवल वही दिखाई देगा। ये देखिए दोस्तों टेस्ट सप्लायर ऐप 99, ये सप्लायर मेरा यहां पर इजीली क्रिएटेड है। तो होपफुली दोस्तों इस वाले वीडियो सेशन के अंदर आपने डाउनलोड पहले देखा, प्रिपेयर पहले देखा, आज आपने यहां से स्टार्ट किया यूसीएम सर्वर से, और यूसीएम सर्वर से एक एक करके एक एक स्टेज को पार करते हुए आप सक्सेसफुली अपना सप्लायर बनाने में सक्सेसफुल रहे। सो, दोस्तों छोटा सा कंसेप्ट था, थोड़ा सा ट्रिकी स्टार्टिंग में लग सकता है, बट एक्चुअली बहुत सिंपल है। कोई भी भाई सिंपल सिंपल इन स्टेप्स को यूज करके इजीली अपना सप्लायर बना सकता है। सो नेक्स्ट वाली वीडियो में हम सप्लायर साइट और सप्लायर एड्रेस की बात करेंगे। मेथड मेरा यही रहेगा सो दैट सप्लायर को क्रिएट करने का एटलीस्ट एक और मेथड आप देख पाओ सप्लायर का साइट और एड्रेस का। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि सप्लायर साइट क्रिएट करने के लिए पहले वैसी पहले हम एड्रेस बनाएंगे, उसके बाद अपने सप्लायर की साइट बनाएंगे। तो आगे की वीडियोस जरूर देखिएगा दोस्तों। इसी तरीके से अपना प्यार अपने भाई तक इसी तरीके से पहुंचाते रहिए, अपने कमेंट, अपने सजेशन, अपनी रिक्वायरमेंट शेयर करते रहिए। मैं इसी तरीके से मोटिवेट होकर के आपके लिए छोटी-छोटी वीडियोस बनाता रहूंगा, आपको आगे बढ़ाता रहूंगा। दोस्तों फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। Thank you so much.